Hello everyone, good morning, welcome to Priya Jay vlog. मैं प्रिया करती हूँ आप लोगों का welcome एक नई सुबह, एक नई शुरुआत, एक नए व्लॉग के साथ। और यहाँ पर बनकर रेडी हो रही है फ्रेशनेस वाली चीज़, मतलब मैं बना रही हूँ चाय, जिसे पीकर आ जाती है फ्रेशनेस। वैसे तो मॉर्निंग में मेरे यहाँ कोई कंपलसरी नहीं है चाय बनना, कभी कभार बन जाता है, कभी कभी नहीं बनता है, depend on mood, depend on मौसम। सो आज मौसम भी अच्छा है, बाहर हल्की हल्की सी हो रही है बारिश और वेदर जो है वो थोड़ा सा कूल प्लेजेंट टाइप का हो गया है। सो इसलिए यहाँ पर मैं पहले टी रेडी कर लेती हूँ। अभी अभी हम उठे हैं और चाय पियेंगे थोड़ा सा, इसके साथ में नाश्ता, फिर उसके बाद मैं यहाँ पर आज बनाने वाली हूँ आलू के पराठे। सो देखिए चाय में आ रही है बॉईल और यहाँ पर it's ready. और यहाँ पर मैंने ले ली है चाय, कचौरियाँ, चकली लंबी वाली और गोल वाली दोनों टाइप की। सो फटाफट से कर लेंगे ब्रेकफास्ट, उसके बाद लग जाएंगे for making lunch. So here I am back in the kitchen. अब मैं बनाने जा रही हूँ आलू के पराठे। उसके लिए मैंने मिक्सी का जार ले लिया है, उसमें डाल दिया है धनिया, मिर्ची, लहसुन, अदरक, जीरा, धनिया पाउडर, हल्दी पाउडर, गरम मसाला, सारी चीज़ें डाल दी हैं। और अब इन सब चीज़ों को कर लेंगे ग्राइंड। पानी बिल्कुल भी नहीं ऐड करना है इसमें, बस इसको इसी तरीके से ग्राइंड कर लेना है। और यहाँ पर मैंने ग्राइंड करके इसको रेडी रख लिया है। सो पानी नहीं ऐड किया, फिर भी ये ईजिली, बहुत ही ईजिली ग्राइंड हो जाते हैं। और अभी इसको साइड में रख लेंगे। फिर उसके बाद आलू ले लिया है और आलू में इन सारी चीज़ों को कर दिया है मिक्स। सो यहाँ पर मैंने बॉइल्ड आलू लिया है और उसमें मसाला और नमक डाल करके उसको अच्छे से मैश करके मिक्सअप कर दिया है। इन सारी चीज़ों को मिक्स करने के बाद यहाँ आटा ले लिया है, आटे में डाल दिया है नमक। अब इसको अच्छे से आटे को गूँथ लेंगे। सो फिर गूँथने के बाद इसका पराठा बनाना स्टार्ट करेंगे। सो, यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें रेडी रख ली हैं। ये है घी, आलू, सूखा आटा और ये जो मैंने आटा गूँथा वो, चौका, बेलन और यहाँ पर तवा। तवा के नीचे फ्लेम ऑन कर लिया है। अब स्टार्ट कर देंगे पराठा बनाना। सारी चीज़ें जब इकट्ठा हैं यहाँ पर तो फटाफट से बन ही जाएगा। सो, यहाँ पर मैंने स्टार्ट कर दिया है पराठे बनाना और don't go on the shape and size. तो इस तरीके से मैं पराठे बना ले रही हूँ और थोड़े बहुत तो कहीं ना कहीं से फट ही जाते हैं, not an big issue. So इस तरीके से यहाँ पर दोनों तरफ दोनों तरफ घी लगाते हुए सेक लेंगे इसे और बहुत अच्छी स्मेल आ रही है। वैसे पराठे बनते तो बहुत सारे शेप एंड स्ट्रक्चर में हैं, ट्रायंगल में भी बनते हैं, स्क्वायर में भी बनते हैं। मैं सर्कल वाले बनाती हूँ, सर्कल वाले भी बनते हैं। और ये जो प्लेन वाले पराठे होते हैं उसे मैं ट्रायंगल में बनाती हूँ और ये जो होते हैं ये सर्कल में ही। सो इस तरीके से प्रेस कर करके हर तरफ हर तरफ से इसे अच्छे से सेक लेंगे और इस पर हल्की हल्की सी ब्लैक ब्लैक सी वो जो कोटिंग होती है वो आ गई है, तो it's ready. और यहाँ पर मैंने एक बना करके रखा हुआ है, तो गर्मा गर्म बनाते जाओ और गर्मा गर्म सर्व करते जाओ। सो यहाँ पर इसे मैं बनाती जा रही हूँ। अब पतिदेव के लिए मैं यहाँ पर सर्विंग भी स्टार्ट कर दूँगी। सो पराठे तो गर्म ही खाने में अच्छे लगते हैं, ठंडे हो जाएंगे तो उसका कोई मतलब नहीं, कोई टेस्ट नहीं।
सो यहाँ पर मेरे पराठे जो हैं वो मैंने यहाँ रेडी रख लिया है। सो यहाँ मैं जा रही हूँ अब सर्व करने उन्हें ये दही और अचार के साथ में। सो वो खाते जाएंगे और मैं यहाँ बनाती जाऊँगी। सो इस तरीके से मैं बना रही हूँ आज पराठे। आप सब भी आ जाइए लंच के लिए। और अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो so please make sure to like, share and subscribe. तब तक के लिए bye bye guys, see you soon, take care, bye.